नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं। भारतीय रेलवे ने 12 अगस्त तक सभी सामान्य रेल सेवाओं को देश में संक्रमण के बढ़ते मामले के मद्देनजर कैंसिल कर दिया है। रेलवे की ओर से गुरुवार को जारी एक नए आदेश में कहा गया है कि 12 अगस्त तक सभी सामान्य रेल सेवाएं बंद रहेंगी। हालांकि इस दौरान स्पेशल ट्रेनों का परिचालन पहले की तरह जारी रहेगा। रेलवे की ओर से जिन ट्रेनों के परिचालन पर रोक लगाई गई है उनमें mail train, express, passenger train, local train और डीएमयू सम्मिलित हैं। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार मौसम का मिजाज अभी बदला रहेगा। अगले दो दिनों तक जोरदार बारिश होगी। मौसम विभाग ने इस दौरान वज्रपात की संभावना भी जताई है। मौसम विभाग के लोगों ने सतर्क करते हुए कहा है कि बारिश के क्रम में वज्रपात होने की संभावना को देखते हुए कहा गया कि बारिश के दौरान अपने अपने घरों में ही रहे। अगर किसी कारणवश घर से बाहर हो तो सुरक्षित स्थान को शरण ले। उधर बीते दिन पलामू के मोहम्मदगंज थाना अंतर्गत एक व्यक्ति की वज्रपात की चपेट में आने से मौत हो गई। निजी स्कूल सिर्फ ट्यूशन फीस ही ले, नहीं तो रद्द होगा एनओसी। झारखंड के निजी स्कूलों में लॉकडाउन अवधि की सिर्फ ट्यूशन फीस लेनी होगी। संक्रमण की वजह से जब तक स्कूल बंद रहेंगे तब तक ट्यूशन फीस के अलावा annual fees, development charge, bus किराया समेत अन्य किसी तरह की फीस का भुगतान नहीं करना होगा। अगर कोई निजी स्कूल इस आदेश का पालन नहीं करता है तो इस स्कूल का एनओसी रद्द कर दिया जाएगा और उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। स्कूली और साक्षरता शिक्षा विभाग ने गुरुवार को इस संबंध में अधिसूचना जारी कर दी है। झारखंड में उनतीस नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो गिरिडीह से छह, हजारीबाग पाँच, देवघर तीन, धनबाद तीन, दुमका तीन, चतरा दो, पूर्वी सिंहभूम दो, बोकारो एक, गोड्डा एक, कोडरमा एक, पाकुड़ एक, सरायकेला से एक हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या बाईस सौ पैंसठ से बढ़कर बाईस सौ चौरानवे हो गई, जबकि सोलह सौ सैंतालीस लोग स्वस्थ हुए, बारह की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या पाँच लाख नौ हज़ार चार सौ छियालीस है, जबकि दो लाख पंचानवे हज़ार नौ सौ सत्रह लोग स्वस्थ हुए और पंद्रह हज़ार छः सौ नवासी की मृत्यु हो। एक्टिव केस कहाँ कितना? पूर्वी सिंहभूम एक सौ छियासठ, सिमडेगा अठहत्तर, कोडरमा उनचालीस, रांची पैंतालीस, हजारीबाग बासठ, गुमला इकतालीस, रामगढ़ बत्तीस, देवघर तीस, गिरिडीह चौंतीस, पश्चिमी सिंहभूम बीस, धनबाद इक्कीस, लोहरदगा नौ, गढ़वा जीरो, जामताड़ा आठ, सरायकेला छः, बोकारो नौ, चतरा सात, गोड्डा आठ, लाते लोहरदगा छः, पलामू तीन, खूंटी पाँच, साहेबगंज दो, दुमका तीन, पाकुड़ एक हैं। श्रावणी मेला पर आगामी सुनवाई तीस जून को। झारखंड के देवघर में श्रावणी मेला के आयोजन को लेकर मंदिर प्रबंधन समिति के अध्यक्ष सह देवघर के उपायुक्त को झारखंड हाईकोर्ट ने नोटिस जारी किया है।
नोटिस जारी कर ऐतिहासिक मंदिर मेला के आयोजन को लेकर कोर्ट में सुनवाई के दौरान उपायुक्त को यह निर्देश दिया गया कि वे राज्य सरकार से निर्देश प्राप्त कर इस संबंध में कोर्ट को अवगत कराएं। कोर्ट ने इस मामले में बिहार सरकार को भी प्रतिवादी बनाने को कहा है। मामले की अगली सुनवाई 30 जून को होगी। आपको बता दें कि गोड्डा के सांसद निशिकांत दुबे ने श्रावणी मेला को लेकर जनहित याचिका दायर की है। केंद्र सरकार से छह महीने का चावल और चना दाल की मांग। मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री Hemant Soren ने संक्रमण संकट के मद्देनजर प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना तथा आत्मनिर्भर भारत अभियान के तहत छह माह के लिए मुफ्त राशन में खाद्यान्न एवं दाल चना उपलब्ध कराने की मांग की है। इसके लिए उन्होंने केंद्रीय उपभोक्ता मामले, खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण मंत्रालय को पत्र लिखा है। मुख्यमंत्री ने पत्र लिखकर कहा है कि झारखंड में संक्रमण के संकट को देखते हुए गरीब, असहाय तथा रोजमर्रा की जिंदगी जीने वाले व्यक्तियों के सामने अपर्याप्त खाद्यान्न उपलब्ध कराना चुनौती है। राज्य में प्रवासी मजदूरों को आने से यह चुनौती बढ़ गई है। झारखंड के तीन जिले में प्रवासी को शीघ्र रोजगार। केंद्र सरकार ने लौटे प्रवासी मजदूरों के रोजगार के लिए प्रथम चरण में कुल 116 जिलों का चयन किया है। इसमें से झारखंड के तीन जिला गिरिडीह, हजारीबाग व गोड्डा सम्मिलित हैं। इन सभी जिले में आजीविका आधारित कौशल प्रशिक्षण अभियान, गरीब कल्याण रोजगार अभियान चलाया जाएगा, जिसके तहत प्रवासी मजदूरों को जल्द रोजगार दिया जाएगा। झारखंड में ई कॉमर्स पर लगी रोक हटी। अनलॉक 1.0 में झारखंड सरकार ने कंटेनमेंट जोन को छोड़ बाकी जगह के लिए कुछ और सेक्टरों में गुरुवार से छूट दे दी है। इस संबंध में गुरुवार को विभिन्न विभागों के सचिव के साथ बैठक के बाद मुख्य सचिव सुखदेव सिंह के हस्ताक्षर से आदेश जारी किया गया है। इसके तहत ई कॉमर्स पर लगी रोक हटा ली गई है। आपको बता दें कि अब लोग ऑनलाइन शॉपिंग के जरिए जरूरी और गैर जरूरी श्रेणी के उत्पादों की खरीदी कर सकेंगे। इससे पहले पूर्ण ऑनलाइन शॉपिंग के तहत सिर्फ जरूरी सामान की खरीदारी किए जाने की अनुमति थी। नक्सलियों के खिलाफ चलाए सघन अभियान डीजीपी। डीजीपी एमवी राव ने गुरुवार को पुलिस मुख्यालय में सभी जिलों के एसएसपी, एसपी व रेंज डीआईजी के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर अपराध व नक्सल मामले की समीक्षा की। डीजीपी ने जिला को निर्देश किया है कि सटीक सूचनाओं के आधार पर नक्सलियों के विरुद्ध सघन अभियान चलाएं। झारखंड में 31 जुलाई तक बढ़ा लॉकडाउन। संक्रमण की रोकथाम के मद्देनजर हेमंत सरकार ने 30 जून 2020 तक घोषित लॉकडाउन को शुक्रवार को एक आदेश जारी करके 31 जुलाई 2020 तक बढ़ा दिया है। सरकार ने कहा है कि अब तक लॉकडाउन में छूट की जो घोषणाएं समय समय पर की गई है वह लागू रहेगी। इस दौरान न तो राज्यों में बस चलेगी, न सैलून खुलेंगे, सार्वजनिक स्थानों पर जमावड़े पर भी पूरी तरह से रोक रहेगी।
आपको बता दें कि सरकारी आदेश में कहा गया है कि होटल, लॉज, धर्मशाला, रेस्टोरेंट और अन्य हॉस्पिटलाइज सेवाओं को खोलने की अनुमति नहीं होगी। सैलून, पार्लर और नाई की दुकानें भी बंद रहेंगी। सरकार ने कहा है कि रात के नौ बजे से सुबह पाँच बजे तक लोगों के आवागमन पर रोक रहेगी। हालांकि इस दौरान अति आवश्यक सेवाओं से जुड़े लोगों के काम पर कोई रोक नहीं होगी। दुकान में हर कस्टमर का पता और फोन नंबर रखना होगा। झारखंड सरकार ने लॉकडाउन को 31 जुलाई तक के लिए बढ़ा दिया है। इसके साथ ही उनतीस शर्तें भी लगा दी है। इसमें एक बड़ा शर्त यह भी है कि दुकान में आने वाले हर कस्टमर का पता और फोन नंबर का रिकॉर्ड दुकान के मालिक को रखना होगा। एक बार में पाँच से ज़्यादा लोग दुकान में नहीं जा सकेंगे। इस दौरान दुकान के हर प्रवेश द्वार पर सैनिटाइजर की व्यवस्था करनी होगी। शुक्रवार को देर शाम Hemant Soren की सरकार ने इसका आदेश जारी कर दिया है। छठी जेपीएससी का मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंचा। झारखंड लोक सेवा आयोग की छठी सिविल सेवा परीक्षा व परीक्षा फल का मामला एक बार फिर सुप्रीम कोर्ट पहुंच गया है। इस परीक्षा से संबंधित मामला पहले ही झारखंड हाई कोर्ट में चल रहा है। छात्र नेता सुनील सुमन ने बताया कि परीक्षा में बरती गई अनियमितता का आरोप लगाते हुए छात्रों के एक समूह द्वारा कुछ दिन पूर्व सुप्रीम कोर्ट को एक पत्र लिखा गया था, जिस पर कोर्ट ने संज्ञान लेते हुए इसे जनहित याचिका में बदल दिया है। बाबूलाल ने कोयला अवैध कारोबारियों के जुड़े तार संबंधित सीबीआई को लिखा पत्र। भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने सीबीआई द्वारा जब्त कोयले की हो रही चोरी को लेकर सीबीआई के निदेशक को पत्र लिखा है और इसमें सम्मिलित लोगों के विरुद्ध कार्रवाई की मांग की है। पत्र में उन्होंने कहा है कि कोल ब्लॉक आवंटन जैसे बहुचर्चित घोटाला से मामला जुड़े होने के कारण इसमें बड़े स्तर पर खेल किए जाने की संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता। इसमें कोयला के अवैध कारोबारियों व कुछ स्थानीय राजनीतिज्ञों के नापाक गठजोड़ के तार आपस में जुड़े रहने की चर्चा है। झारखंड के करीब साढ़े छह लाख से अधिक विद्यार्थियों का इंतजार खत्म होने वाला है। झारखंड अधिविद्य परिषद के मैट्रिक और इंटर के इन विद्यार्थियों की कॉपी का मूल्यांकन लगभग पूरा हो चुका है। झारखंड एकेडमिक काउंसिल अब युद्ध स्तर पर रिजल्ट के प्रकाशन की तैयारी में जुटा हुआ है। काउंसिल के अध्यक्ष अरविंद कुमार सिंह ने तो यह भी बता दिया है कि रिजल्ट कब तक जारी होगा। जैक के अध्यक्ष ने बताया है कि जुलाई के पहले सप्ताह में दसवीं और बारहवीं की रिजल्ट का प्रकाशन कर दिया जाएगा। शराब बिक्री बढ़ाने के लिए दाम घटाने पर विचार। झारखंड में शराब पीने वालों को सरकार राहत देने की तैयारी में जुट गई है। सरकार शराब पर लगने वाले अतिरिक्त टैक्स को कम कर उपभोक्ताओं को सस्ती दर में उपलब्ध कराने पर मंथन कर रही है। इस संबंध में उत्पाद मंत्री जगरनाथ महतो ने बताया कि ऐसी नीति बनाने की तैयारी चल रही है कि शराब के शौकीन पर बोझ न पड़े, साथ ही राजस्व की भी बढ़ोतरी हो सके।
पलामू के चैनपुर थाना मुंशी घूस लेते पकड़े गए। भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो की पलामू टीम ने चैनपुर थाना मुंशी व चौकीदार को दो हजार रुपये घूस लेते हुए रंगे हाथ गिरफ्तार किया है। जानकारी के अनुसार कंकारी निवासी एसीबी को आवेदन देकर मोटरसाइकिल छोड़ने के एवज में मुंशी द्वारा दो हजार रुपये घूस मांग कर जाने की शिकायत की थी। जांच के बाद मामले को सत्य पाते हुए एसीबी ने शुक्रवार को धावा दल का गठन किया। त्रिपुरा से 107 मजदूर लौटे लातेहार। त्रिपुरा से 107 मजदूरों को लेकर शुक्रवार की दोपहर में मजदूर विशेष ट्रेन लातेहार पहुंची। ट्रेन में लातेहार के अलावा चतरा जिला के मजदूर सवार थे। प्रवासी मजदूरों को आगमन के लेकर प्रशासन द्वारा पूरी तैयारी की गई थी। सभी का थर्मल स्कैनिंग के बाद उन्हें गृह जिला तक छोड़ा गया। बैंक हर हाल में दे ऋण डीडीसी। विकास भवन स्थित उप विकास आयुक्त सभागार में गुरुवार को जिला स्तरीय समन्वय समिति की बैठक उप विकास आयुक्त अनन्य मित्तल की अध्यक्षता में हुई। बैठक में नए वित्तीय वर्ष 2020-21 के जिला साख योजना का निर्धारण किया गया एवं वित्तीय वर्ष 19-20 के दौरान बैंकों के ऋण जमा अनुपात इत्यादि योजनाओं की उपलब्धियों की समीक्षा की गई। नए वित्तीय वर्ष के लिए बैंकों के बीच ऋण के लक्ष्य का भी निर्धारण किया गया। एवं अनन्य मित्तल ने कहा कि समस्त बैंक जिला साख योजना के लक्ष्य के अनुसार कृषि प्राथमिकता प्राप्त क्षेत्रों को ऋण देना सुनिश्चित करें। अंतर्राष्ट्रीय मादक विरोधी दिवस पर आरपीएफ ने निकाली रैली। अंतर्राष्ट्रीय मादक विरोधी दिवस के अवसर पर मधुपुर आरपीएफ ने शुक्रवार को इंस्पेक्टर इंचार्ज आशीष कुमार के नेतृत्व में जागरूकता रैली निकाली गई, जिसमें रेलवे सुरक्षा बल के जवानों ने हाथ में बैनर व शक्ति लेकर स्टेशन रोड से शहर के प्रमुख चौक चौराहे एवं रेलवे कॉलोनी का भ्रमण कर नशा विरोधी नारे लगाए व लोगों से अपील की कि नशा का सेवन न करें। साथ साथ आरपीएफ जवानों के द्वारा पर्चा का वितरण भी किया गया। धन्यवाद। कल से आपको 25 वीडियो मिलते रहेंगे। आज के लिए बस इतना ही। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए, साथ साथ अपने दोस्तों के साथ शेयर करें।